तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ बातें इतनी इम्पोर्टेंट की बहुत ही अच्छी, जो कि आपने आज अभी तक देखा ही नहीं होगा। जी हाँ, दीवार में लटका कर और छत पर आप अपने टेरेस गार्डन यानी छत पर सब्जी उगा सकते हैं, वो भी एकदम free में gamle बनाएँ और free में। यहाँ पर देखिए हमारे दो चार ही दानों से यहाँ पे गाजर का बीज भी हो रहा है, आप देख सकते हैं। मैं ये आपको सब दिखाने वाली हूँ। तो देखिए यहाँ पे टमाटर भी मेरा काफ़ी हो रहा है और सारी चीज़ें देखिए, इस टमाटर को मैं छुटा लेती हूँ। यहाँ से ये पेड़ मुझे रोज़ दो तीन दो तीन टमाटर दे रहे हैं और अभी शुरुआत ही हुई है मेरे गार्डन में। अभी मैंने शुरुआत की है, जी हाँ, दो तीन महीने से ही चालू किया है, तो दो तीन महीने में ही रिजल्ट मिलता है। यहाँ पे गाजर भी हो रही है काफ़ी सारी, मैंने गाजर की सब्जी भी बना ली है। मेथी देखो, वाह, मेथी का तो बिल्कुल कमाल है कि जवाब ही नहीं है। यहाँ पे मटर भी मेरी फली देने लगी हैं और बस मुझे सुंदरता भी चाहिए और मटर की फली लग रही है तो मैंने छोड़ दी है, उखाड़ूंगी नहीं। अब मेन पॉइंट पर आ जाते हैं दोस्तों कि आज मैं आपको बताऊंगी खरबूजे का और तरबूज का बीज को कैसे लगाया जाता है, खरबूजा को कैसे उगाया जाता है, खरबूजा कौन से महीने में उगाया जाता है, तरबूज कौन से महीने में उगाया जाता है, तरबूज के बीज को कैसे लगाना चाहिए और कहाँ लगाना चाहिए, खेत में ही लगता है या फिर हम छत पर भी उगा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, हम छत पर बिल्कुल उगा सकते हैं, एकदम आसान है। तो चलिए आगे आगे आप देख, देखते चलिए और वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन की घंटी ज़रूर प्रेस करें। सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री है दोस्तों और बेल आइकन भी प्रेस करना बिल्कुल फ्री है। इससे ये होता है कि जो भी मैं वीडियो लेके आती हूँ अपनी लाइफ से जुड़ी, अपनी kitchen garden से जुड़ी, ट्रे, ट्रेवल्स लाइफ चैनल मेरा आप देख सकते हैं कि Sunita kitchen travels life channel है। यहाँ पर इसकी वीडियो मिले आपको सबसे पहले, वो भी एकदम free में, बिना कोई सर्च किए। तो यहाँ पे आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ, लेकिन वीडियो पूरी देखना और प्लीज़ प्लीज़ आप सबसे रिक्वेस्ट है कि बातों बातों में मैं भूल गई कि आपको अगर थोड़ी सी भी मेरी मेहनत अच्छी लगे ना, तो यहाँ पर मेरा होमवर्क अच्छा लगे तो आप मेरे होमवर्क के लिए एक लाइक तो ज़रूर दे सकते हैं। अगर अच्छा लगे तो, अच्छा ना लगे तो डिसलाइक भी दे सकते हैं। और अब आपकी मर्ज़ी है, आप लाइक या फिर डिसलाइक कुछ भी दे सकते हैं। अगर नहीं मर्ज़ी है तो कुछ भी मत दीजिए, लेकिन एक इतनी मेहनत के लिए तो लाइक बनता ही है। यहाँ पर देखो मैंने जाल बनाया है बंदरों के लिए, आपको मैं अभी दिखा देती हूँ। देखो बंदर कितने ज़्यादा है यहाँ पे, है ना। और एक दो बंदर नहीं है, पूरे बीस से पच्चीस बंदर हैं, इससे बिल्कुल भी कम नहीं है। और ये बहुत ज़्यादा लड़ रहे हैं, देखिए दिखाती हूँ मैं अभी आपको।
ये ना हो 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 हो। तो यहाँ पर देखो बंदरों ने बॉल भी और बोतलों के ढकने वगैरह, मेरी स्प्रे की बोतल का ये कोई नहीं, खैर तीस रुपए की आई थी, ज़्यादा महंगी नहीं आई थी, लेकिन यहाँ पे डाल दिए हैं ले जाके। और मैंने देखो कितना संविधान इसका करा है, किसका मतलब सॉरी, मैं ये कहना चाहती हूँ कि यहाँ पर को भी ये आ जाते हैं, मैंने इतनी मेहनत करी है फिर भी यहाँ पर ये आ जाते हैं, यहाँ पर को कूद के आ जाते हैं ये। तो चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ कहाँ को आते हैं। यहाँ पर को ऐसे आ जाते हैं ये, नीचे को डिज़ाइन बन रहा है, तो डिज़ाइन बन रहा है ना, तो डिज़ाइन पे ऐसे पकड़ पकड़ के है ना, बेल की तरह लटक लटक के झूल झूल कर जाते हैं, जैसे झूला हो, जैसे कि एकदम झूला होती है ना, ऐसे आते हैं ये, है ना। तो यहाँ पर आपको मैं दिखा दूँ कि मैंने देखो एक्स्ट्रा जो होती है ना चीज़, तो एक्स्ट्रा ये होती है कि यहाँ पर देखो मैंने जैसे ये एक घिया की है, बेल लगा के रखी है, ठीक है। यहाँ पे मैंने टमाटर का मेरे पास फालतू था तो कोई नहीं, इस टमाटर के पौधे से इस घिया की बेल को, और ये कद्दू की बेल है, शायद ये चकई की बेल है, ये अभी पता नहीं चल रहा है इसका, लेकिन इसे चकई की बोल सकते हैं, बिलिया जो होता है बिलिया, और इसे आप बोल सकते हैं कि Tori की भी हो सकती है, घिया की भी ऐसी आजकल हो रही है जो कि ग्रीन कलर में घिया आते हैं ना, तो उनकी बेल सेम ऐसी लगती है देखने में। देखिए तो यहाँ पर मैंने मूली है ना, मूली भी मैंने डाल दी थी, देखो दो ये रही और ये रही, और देखो वहाँ पे उधर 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 इधर, तो क्योंकि मूली तो नीचे रह, रह जाती है, ठीक है। और ये टमाटर है, ये हमारा एक साइड को हो जाएगा, यहाँ पर मैं डंडा लगाने के बाद इस टमाटर को एक साइड को मैं कर दूँगी, ठीक है। तो ये बेल है मेरी ऊपर को जाएगी, और यहाँ पर इस तरह से मैं कुछ अलग तरह का कुछ अलग सोचूंगी जो कि बंदरों के हाथ ना आए। वैसे तो बंदर छलांग लगाते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है बंदरों की वजह से। कोई बात नहीं, जैसा होगा सो देखा जाएगा। यहाँ पर मेरी जगह थोड़ी खाली मुझे लग रही थी, तो देखो यहाँ पर भी मैंने देखो मूली के यहाँ पर भी मैंने डाल दिए हैं, ठीक है, यहाँ पे भी डाल दिए हैं। और अब चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ थोड़ा सा, अब मैं आपको दिखा ही रही हूँ तो मैं आपको दिखा देती हूँ कि थोड़ी सी यहाँ पे देखिए मैंने स्ट्रॉबेरी जो लगाया था, यहाँ पे देखिए स्ट्रॉबेरी मेरी उग रही है, क्या आपको दिख रही है ना? देखिए यहाँ तक ये स्ट्रॉबेरी मेरी उग रही है और उग के आ रही है। ये स्ट्रॉबेरी के सीड्स हैं, देखो इतने बारीक होते हैं ये, और ये बहुत जल्दी नहीं दिखती है, इसीलिए इसका पौधा तीस चालीस रुपये का मार्केट में मिलता है, मार्केट से सॉरी नहीं आ, नर्सरी से मिलता है। ये देखिए ये इतनी बारीक बारीक है, तो इसे हम घर में आराम से उगा सकते हैं। स्ट्रॉबेरी का मैंने बीज सूखा भी रखा है, अगर आपको चाहिए स्ट्रॉबेरी का बीज, आ, सिंपल बीज ही लेना है आपको तो आप है ना सिंपल। प्याज बहुत मोटी मोटी हो रही थी, जैसे कि चार पांच प्याज हमने उखाड़ी, हार्वेस्टिंग कर, कर ली और उसके बाद में हम रेसिपी बना सकते हैं दो टाइम की आराम से। इतनी मोटी प्याज अब तक हो जाती क्योंकि डेढ़ महीने पहले जो लगाई थी मैंने। अब यहाँ पे मैं खोद रही थी ना थोड़ा, तो इसे खोदने के बाद मुझे दिखा यहाँ पे दोस्तों कि आलू के बारीक बारीक यहाँ पे वो बन रहे हैं, आलू बन रहे हैं, बारीक बारीक बच्चे बन रहे हैं आलू के। और देखो एक पेड़ वहाँ पर भी आलू का, वहाँ पे भी है, तो वहाँ पे भी आलू के बच्चे बन रहे हैं। तो मैंने क्या करा कि वो बाहर को निकल जा रहे थे, अब मैंने एक कन्नी की मदद से मिट्टी उठाई और इसके चारों ओर मैंने रख दी है ताकि ये बाहर को ना निकले। और भी मैं, अगर मेरे पास मिट्टी और है, है ना तो और भी मैं यहाँ पर डाल दूँगी। यहाँ पर देखिए, मैं आपको पहले उगाने से पहले दिखा दूँ कि देखिए भिंडी के बीज यहाँ पे और उग रहे हैं। ये उग रहे हैं, देखो, ये उग रहे हैं, ये उग रहे हैं भिंडी के। और देखो भिंडी के बीज मैंने यहाँ पे लगा रखे हैं, यहाँ पे हो रहे हैं, ये आप देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे भिंडी के बीज हो रहे हैं, या इसमें मैंने सात से आठ पेड़ लगाए हैं, यही काफ़ी हैं, और भी मैंने अलग भी लगा दिए हैं। तो यहाँ पे फिर मैंने इनके बाद, ताकि दस दिन बाद मैंने इन्हें बोने के बाद दस दिन बाद मैंने ये भी लगा दिए हैं ताकि ये भी दस दिन बाद अपना रिज़ल्ट दे सकें। तो चलिए यहाँ पे मैं लगाती हूँ खरबूजे के और तरबूज के बीज। तो देखिए यहाँ पर मैंने निकाल लिए हैं दोनों पैकेट से। ये सफ़ेद वाले जो आप देख रहे हैं ये खरबूजे के हैं और ये जो ब्लैक कलर में देख रहे हैं ये हैं तरबूज के। और तरबूज भी खरबूजा भी दोनों हमारे अच्छी वैरायटी के हैं। तो यहाँ पर ये जो चोंच है आप देख रहे हैं ना, ये चोंच हमें नीचे को कर देनी है और यहाँ पर हमें ऐसे गाड़ देना है। देखिए ऐसे गाड़ देना है यहाँ पर, क्योंकि जल्दी उग जाएंगे ये पे हमारे बीज जो मैं गाड़ रही हूँ, जल्दी उग जाते हैं ये इस तरह से। और देखो एक जगह दो ना डल जाएं, उसमें दिक्कत आती है। आप इस तरह से लगा सकते हैं, देखिए इस तरह से। तो मैं सारे ही लगा रही हूँ क्योंकि मेरे पास जगह है और बना लूँगी जगह। तो यहाँ पर मैं तो देखिए मैं अब क्या करूँगी, मुझे तो हो रही है जल्दी, तो यहाँ पे ऐसे डाल दूँगी, देखो ऐसे, ठीक है। मैंने ये ऐसे डाल दिए, थोड़े अलग अलग को डालने हैं आपको, एक साइड में डालने हैं, सब एक जगह नहीं डालने हैं। और यहाँ पर अच्छा रहेगा कि आप थोड़ी अलग से मिट्टी डालें। ये मिट्टी जड़ों की है, लेकिन कोई बात नहीं, मैं इनका समाधान जानती हूँ थोड़ा, क्योंकि इन्हें हम पानी देते रहेंगे, थोड़ा थोड़ा गीला रखेंगे तो ये जल्दी उग के आ जाएंगे। तो यहाँ पर मैं गीला करने वाली हूँ अब थोड़ा सा, कुछ तो यहाँ पे गीला है ही, कुछ पानी और डाल देंगे तो हमारे बीज जो हैं सभी खरबूजे और तरबूज के उग के यहाँ पे आने वाले हैं। यहाँ पर देखिए मैंने इस तरह से उगा दिए हैं। यहाँ पे मैंने गाजर को छोड़ दी थी सब्जी और हलवा बनाने के बाद। देखिए इस तरह से बीज हो रहा है गाजर का, देखिए देखो तो यहाँ पर बीज हो जाएगा गाजर का। तो मैंने यहाँ पर मिट्टी की परत एक लगाकर उसके ऊपर से छिड़क दिया है पानी, अच्छे से गीला कर दिया है, क्योंकि अच्छे से यहाँ पर गीला होना बहुत ज़रूरी है। और ये धनिया वगैरह हम निकाल देते हैं, इसकी कोई मुझे आवश्यकता नहीं है फ़िलहाल, क्योंकि खाने दिया बंदरों ने और हमने खा लिया, लेकिन डाला भी है मैंने सब्जियों में, ऐसी बात।